जैश्री महांकाल, जैश्री महांकाल दोस्तों आप सभी का आपके अपनी चैनल में एक बार फिर से आपको बहुत स्वागत है और बहुत ही आबारे आज हम इस यूडियो में बात करेंगे कि देवी शक्तिया जो हम पर होती है उसके कौन-कौन से संकेत है और वो संकेत हमें किस तरह से मिलते हैं और उनका कैसे हमारे जीवन में फाइदा उठा सकते हैं जिसे कि हमें बहुत सी जीवन में सकारत्मक्ता हो जाए तो बहुत बहुत दिनों से आपको एक बात जरूर कहा हुए कि आप comments में भोलनात का नाम जरूर लेगें, क्योंकि एश्वर हर जगा है, वो सबका स्वामी है, इसलिए मेरी एक इच्छाइट है comments box में भोलनात का नाम जरूर लेगें, अगर आप नए वीवर हो, और अभी तक चैनल को subscribers नहीं किया है चैनल से आप नहीं जूने हैं तो छोटा साफ से निवेदन है कि आप चैनल को जरूर सब्सक्राइब कर लें ताकि मुझे अच्छा लगे और इसी तरह के मोटिवेंशनल और सकाराइब जूतिश रिलेटेड वीडियो आपको मिलते रहें उसे बात करना चाहते हैं इसकी पर नमबर आपको चल रहें आप उसे अपन्मेंट लेकर भी बात कर सकते हैं शुल्क है दोस्तों नॉमिनल है शुल्क देकर आप बात कर सकते हैं सबसे पहली है कि जब भी आपको अपने आसपास के वातावरण में खुश्बू का हैसास हो देखिए अचानक सब् miar ऐसा लगता है कि वातावर्ण में आपको कुश का है अगर आपको ऐसा महसूस होता है तो यह पहला संक्यत है दोस्तों अब पूरी बात है शुनना रा संकेत है कि हम कम मेहनत में बहुत सफलता मिल जाना कि कुछ हमारे जो भी हमने काम किई उसमें कोछ वीघ नहीं आया और दीर दीरे दीरे वह सफलता कि और चले गए बहुत हो गया है यस द मल खना होना सहीं तवाट होता है currently होता है तेसरी बात होती है कि आपको अपने यह ho बेटियोब आपको लोगों प्यार करते हैं जैसे चहिते नहीं होते हैं कुछ लोग घर में उस तरह का आपके साथ अगर भाव हो है तो समझे कि देवी शक्ति का भाव है . क्चो थी बात है कि मैंकि आप किसी भी वक्ति की मधद करते हैं या किसि को सामाने सलाह देते हैं और उनकी बड़ी से बड़ी परिशानी करूने वो निधान मिल जाता है तो ये भी एक संकेत है देवी कर्पा होने का का पाइर्वा संकेती दोस्तों कि यह लोगों को आभास हो जाता है इस będziemy वई से प्रतीत स्वयम के लिए उसका इन्हें आभास हो जाता है कई बार आके साथ भी चीजे में होती होती है अगर उस में से आते हैевी